हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है हमारे चैनल पे और आज पर में हम बात करेंगे all Tiger movies के ऊपर, या आप ये भी कह सकते हो how to watch YRF spy universe in order. तो जैसे कि आप लोगों को अगर नहीं पता है तो बता दूं कि हाल फिलहाल में आई हुई पठान या फिर Tiger 3, ये दोनों मूवी जो है वो YRF Spy Universe का हिस्सा है। अब ये मूवीज की शुरुआत कहाँ से हुई थी और इनके आने वाले आगे कौन-कौन सी मूवीज है, कौन से sequence में ये मूवीज आपको देखनी चाहिए, तो आपको प्रॉपरली ये यूनिवर्स समझ में आ सके, इसी के ऊपर ये वीडियो मैंने बनाया। तो चलिए बिना समय गवाए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। Tiger movies की अगर बात करें तो 2012 में इसकी सबसे पहली मूवी आई थी, एक था Tiger. और जब ये मूवी आई थी तो हम में से किसी ने नहीं सोचा था कि इस मूवी के बाद इसका एक पूरा स्पाई यूनिवर्स क्रिएट किया जाएगा। और हालांकि ये फिल्म जब रिलीज हुई थी उस वक्त सलमान खान का करियर पीक पे था ही, लेकिन उसके बावजूद भी ये फिल्म उसके करियर की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर बन चुकी थी। इस फिल्म की कहानी सिंपल थी। हमारा Tiger जो है वो ड्यूबलिन चला जाता है एक मिशन पे और वहां पे उसका वास्ता पड़ता है कटरीना कैफ का कैरेक्टर जोया से, और तब उसको उसके असलियत के बारे में पता नहीं होता है और वो उससे प्यार कर बैठता है। और उसके बाद इंटरवल आते आते कहानी में एक ऐसा जबरदस्त वाला मोड़ आता है, देखने के बाद हम लोग दंग रह गए थे कि भाई अभी इसके बाद आगे होगा तो क्या होगा। तो बेसिकली एक था Tiger एक रोमांटिक फिल्म भी है और एक एक्शन पैक्ड मूवी भी है। तो दोनों चीजों का आपको अगर मजा लेना है तो इस मूवी को सबसे पहले देखिए। इसके बाद 2017 में जो मूवी आई, इस मूवी का नाम था Tiger जिंदा है। अब Tiger जिंदा है एक ऐसी मूवी है, इसका जब YouTube पे पहला ट्रेलर रिलीज हुआ था तो उसके ट्रेलर ने लगभग सारे मूवीज के ट्रेलर्स का रिकॉर्ड तोड़ दिया था। यहां तक कि हॉलीवुड की जो बड़ी-बड़ी रिलीज होने वाली मूवीज है उनके भी ट्रेलर्स के रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। यानी आप समझ सकते हो कि इस मूवी की बज़ कितनी जबरदस्त थी और इस फिल्म का एक गाना स्वैग से करेंगे सबका स्वागत इतना जबरदस्त हिट हुआ था कि उस वक्त हर किसी के जबान पे होता था। तो इस फिल्म में जहां पे एक था Tiger की कहानी खत्म होती है वहां पे Tiger कहीं एक ऐसी जगह पे चले जाता है, क्यों जाता है, क्या होता है वो मैं आपको नहीं बताऊंगा, वरना एक था Tiger का आपको स्पॉइलर मिल जाएगा। आईएससी का एक कुछ खतरनाक टेररिस्ट ने इंडियन नर्सेस को होस्टेज बना के रखा होता है। Tiger जो संन्यास ले चुका है अपनी जासूसी दुनिया से, लेकिन उसको वापस आना पड़ता है एक मिशन के लिए। तो जब वो वापस आता है तो सिर्फ वो अकेले नहीं आता है, वो अपनी पूरी एक टीम क्रिएट करता है और आईएससी के टेररिस्ट के साथ लड़ने जाता है। तो भाई साहब इतना बड़ा हंगामा मचता है, इतनी जबरदस्त एक्शन इसमें डाली है ना, अगर आप एक्शन फिल्मों के दीवाने हो तो ये फिल्म आपको बहुत ज्यादा पसंद आएगी। और इस फिल्म को बेस्ट एक्शन अवार्ड भी मिला था उस साल के फिल्म फेयर अवार्ड में, यानी आप समझ सकते हो इसका एक्शन कितना जबरदस्त था। इसके बाद आती है 2019 की फिल्म वॉर। इस फिल्म में आपको ऋतिक रोशन और Tiger श्रॉफ फर्स्ट टाइम एक दूसरे के आमने सामने नजर आएंगे। दोनों भी डांस के मामले में, एक्शन के मामले में one of the best actor माने जाते हैं। लेकिन पर पहली फिल्म थी जो एक्चुअली मैं ऋतिक रोशन की वजह से देखने गया, लेकिन सही में Tiger श्रॉफ ने भी इस फिल्म में मेरे को इंप्रेस किया।
One of the best spy action thriller ये मूवी है। अब हालांकि देखिए इस मूवी में टाइगर 1 और Tiger जिंदा है का कोई डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है और जब ये मूवी आई थी तब भी हमको बिल्कुल भी कुछ अंदेशा नहीं था। ये अभी हाल फिलहाल में पता चला हमको जब पठान रिलीज पे थी। अब इसका क्या कनेक्शन है आगे बता दो। पहले वॉर की बात करते हैं तो वॉर कहानी है एक ऐसे रोग जासूस की, रोग यानी जो अपने देश से गद्दारी कर चुका है, ऐसे जासूस की जिसका नाम है कबीर और उसका कैरेक्टर प्ले कर रहा है एक्टर ऋतिक रोशन और उसको खत्म करने के लिए जाता है मिशन पे खालिद यानी हमारा टाइगर श्रॉफ। तो क्या टाइगर श्रॉफ उस मिशन में कामयाब हो पाता है या ऋतिक रोशन ही उसको खत्म करता है, क्या होता है क्या नहीं होता है, इतने ट्विस्ट एंड टर्न से ये कहानी भरी हुई है और इतना जबरदस्त हाई ऑक्टेन एक्शन इसमें डाला है। कुछ लोगों को जिनको ओवर द टॉप एक्शन पसंद नहीं आता है उनको शायद ये मूवी थोड़ी ना पसंद होएगी, लेकिन जिनको ओवर द टॉप एक्शन जैसे साउथ की मूवी में दिखाते हैं वो पसंद आता है तो ये फिल्म आपको बहुत ज्यादा पसंद आएगी। और स्पेसिफिकली इसमें कार चेस वाला सीन है वो आप लोगों को बहुत ज्यादा पसंद आएगा। इसके बाद चौथे नंबर पे आपको देखनी है फिल्म पठान। ये आई थी 2023 के जस्ट स्टार्टिंग में और ये जहां पे शाहरुख खान का करियर लोगों को लग रहा था कि डूब रहा है, वहीं पे ये फिल्म रिलीज होती है और ये शाहरुख खान के करियर को एक नई दिशा देने का काम करती है। यानी सही मायने में अभी तक शाहरुख की कोई भी फिल्म वर्ल्ड वाइड ढंग से 400-500 करोड़ भी नहीं कमा पाई थी, वो इस फिल्म के वजह से 1000 करोड़ का माइलस्टोन कंप्लीट कर चुके हैं। मतलब आप समझ सकते हो ये फिल्म भी कितनी जबरदस्त थी। एक तो शाहरुख खान का कमबैक था और पहली बार Shahrukh Khan full action movie में दिखाई दिया था, वरना शाहरुख खान की मूवीज में थोड़ा बहुत एक्शन रहता था लेकिन स्टार्ट टू एंड एक्शन आपको कभी नहीं देखने को मिला होगा। लेकिन इस फिल्म में आपको वो एक्शन भी देखने को मिलेगा और साथ ही साथ इस फिल्म में आपको वॉर और Tiger की जो पुरानी मूवीज थी उनका कनेक्शन देखने मिलेगा। वॉर का जो कनेक्शन है वो मैं आपको बताऊंगा, वो शायद आपके ध्यान से निकल सकता है इसलिए बता रहा हूं। उसमें आशुतोष राणा का जो कैरेक्टर है जिसको वॉर में आपने कर्नल सुनील लुथरा के नाम से देखा होगा, वो आपको पठान में दिखाई देगा। और Tiger का क्या कनेक्शन है वो जब आप पठान देखोगे तो आप समझ ही जाओगे। और इसके बाद पांचवें नंबर पे आपको देखनी है मूवी Tiger 3। देखिए ये वीडियो बनाना सबसे ज्यादा जरूरी क्यों था Tiger 3 मूवी के लिए, क्योंकि इस मूवी के पोस्टर पे ही लिखा हुआ है कि इस फिल्म के इवेंट जो है वो वॉर और पठान के बाद के है, तो इसके वजह से आपको वो दोनों मूवीज कंपलसरी देखनी पड़ेंगी Tiger 3 देखने के लिए। और Tiger की खुद की कहानी जानने के लिए पुरानी Tiger की मूवीज देखना भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। इस फिल्म को भी मैं आपको कहना चाहूंगा कि थिएटर में ही जाके एक्सपीरियंस करो तो मजा आएगा, क्योंकि Tiger और पठान जैसी फिल्में टीवी पे देखने में उतनी मजेदार नहीं लगती, ऐसा मुझे पर्सनली लगता है। आपका क्या ओपिनियन है कमेंट करके जरूर बताइएगा। मैं तो उम्मीद कर रहा हूं कि इसमें कहीं ना कहीं ऋतिक रोशन या फिर शाहरुख खान का हमें एक छोटा सा कैमियो देखने को मिलेगा। बाकी आपका क्या ओपिनियन है कमेंट करके जरूर बताइएगा। अभी इसके बाद आते हैं फ्यूचर में आने वाली कौन कौन सी YRF Spy Universe की मूवीज है। सबसे पहली जो मूवी आने वाली है छठे नंबर पे, इस फिल्म का नाम है वॉर 2।
वॉर 2 में ऋतिक रोशन का कैरेक्टर की जो कहानी है वो कंटिन्यूटी होती है और इस फिल्म में हमें एंटागोनिस्ट यानी विलन के रोल पे नजर आएगा actor junior NTR. Junior NTR को आपने आरआरआर मूवी में जरूर देखा होगा, तो ये एक्टर हिंदी में अपना डेब्यू कर रहा है इस फिल्म से। तो अगर इतना बड़ा एक्टर अगर हिंदी में एज अ विलन के रोल में डेब्यू कर रहा है, मतलब कहानी कितनी तगड़ी होगी और फिल्म कितनी जबरदस्त होगी ये आप समझ ही सकते हो। और इस फिल्म को डायरेक्ट कर रहा है डायरेक्टर अयान मुखर्जी, जिसने अभी हाल फिलहाल में ही ब्रह्मास्त्र मूवी डायरेक्ट की है। तो इस फिल्म के भी वीएफएक्स और एक्शन की हमें 101% गारंटी रहेगी कि वो तो बेहतर रहेगी। और इसके बाद 2025 में आएगी सबसे आइकॉनिक फिल्म इस सीरीज की, जो मुझे लगता है कि जहां पे पठान ने 1000 करोड़ का रिकॉर्ड तोड़ा है, ये फिल्म 2000 करोड़ का रिकॉर्ड भी तोड़ सकती है, क्योंकि इस फिल्म का नाम है टाइगर वर्सेस पठान। यानी जमाने के बाद शाहरुख खान और सलमान खान मेन स्ट्रीम रोल में एक फिल्म में नजर आएंगे, जो अभी अपने करियर के पीक पे है, जहां पे पठान ऑलरेडी ब्लॉकबस्टर साबित हो चुकी है और Tiger 3 मुझे पक्का यकीन है कि 1000 करोड़ नहीं गई तो 1000 करोड़ के आसपास 800-900 करोड़ तो पक्का ही जाएगी। और क्या पता शायद पठान का रिकॉर्ड भी तोड़ दे, क्योंकि ऑलरेडी इसकी दो फिल्में आ चुकी है और लोगों ने उन फिल्मों में सलमान खान को बहुत ज्यादा पसंद किया है। तो ये दोनों जब आमने सामने आएंगे तो क्या मजा आएगा, कितना मजा आएगा भाई। मुझे तो लगता है पब्लिक थिएटर में कूद कूद के जाएगी। और पहले 3 दिन की टिकट अगर बुक करनी है तो हमको फर्स्ट डे जब टिकट ओपन होएगी ना तब ही टिकट बुक करनी पड़ेगी, वरना शायद ही पॉसिबल लग रहा है कि इस फिल्मों की टिकट है हमको मिलेंगी। क्योंकि हमको एक चीज तो पता है कि शाहरुख और सलमान जो इंडिया के सबसे बड़े सुपरस्टार है वो एक फिल्म में नजर आएंगे। ऊपर से ये फिल्म भी हार्डकोर एक्शन फिल्म रहने वाली है, क्योंकि इस फिल्म को भी डायरेक्ट करने वाला है पठान और वॉर का डायरेक्टर सिद्धार्थ आनंद। तो भाई जितने भी लोग सिद्धार्थ आनंद के डायरेक्शन के और इन दोनों की एक्टिंग के फैन होंगे वो तो फर्स्ट डे फर्स्ट शो जरूर जाएंगे। तो बस गाइज यही रहा हमारा all Tiger movies या how to watch YRF spy universe in order का वीडियो। आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे फर्स्ट टाइम चैनल को सब्सक्राइब करना। अब मिलते हैं और एक ऐसे वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।